दुनिया भर के कई देशों ने ज़रूरत पड़ने पर अपने देशों की राजधानी को बदला है और हाल ही में इंडोनेशिया ने भी अपने देश की राजधानी को बदलने का निर्णय लिया है और कुछ सालों में ये राजधानी कुछ हद तक बनके तैयार भी हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो हम जानेंगे कि आखिरकार दुनिया के किन देशों ने अपने देशों की राजधानी बदली है और इंडोनेशिया ने जो अभी फैसला लिया है उस फैसले की अहम वजह क्या है। तो सबसे पहले बात हम करते हैं कि दुनिया के कौन से देश हैं जिन्होंने राजधानी बदली है। तो आप इधर पर देखें, साउथ अमेरिका के सबसे बड़े देश की बात यदि हम करें जो है ब्राज़ील, तो इसकी पहले राजधानी हुआ करती थी रियो डी जेनेरो और आज की डेट में इसकी राजधानी है ब्राज़ीलिया। इसी तरीके से आप अफ्रीका में देखें, एक देश है यहाँ पास नाइजीरिया, इसकी पहले राजधानी हुआ करती थी लागोस और आज की डेट में है अबूजा। और यदि हम भारत की बात करें तो भारत की भी पहले राजधानी हुआ करती थी कोलकाता, लेकिन प्रेजेंट में भारत की राजधानी है न्यू दिल्ली। इस तरह से यदि हम भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की सबसे पहले राजधानी हुआ करती थी कराची, उसके बाद कुछ समय तक रावलपिंडी बनी और आज की डेट में इस्लामाबाद पाकिस्तान की राजधानी है। इस तरह से यदि हम बात करें म्यांमार की, तो म्यांमार की पहली राजधानी हुआ करती थी रंगून और आज की डेट में इसकी राजधानी है नेपिडा। तो हाल ही में आप देखें वर्ल्ड में यहाँ पास है, ये है इंडोनेशिया। तो इसी देश ने अभी फिलहाल अपने देश की राजधानी को बदलने का फैसला लिया है। तो इसकी राजधानी अभी तक है Jakarta, लेकिन कुछ सालों में इसकी राजधानी हो जाएगी Nusantara, जिसको आप और अच्छे से इंडोनेशिया के इस मैप में समझ सकते हैं। तो आप देखें इंडोनेशिया में बहुत से आइलैंड हैं, तो एक आइलैंड है सुमात्रा, दूसरा है जावा, तीसरा है बोर्नियो, फिर आप देखें इधर पे सुलावेसी है और इधर पे न्यू गिनिया में भी इधर पे आप देखें ये है इंडोनेशिया का पार्ट। तो आप देख सकते हैं एक इंडोनेशिया का ये पार्ट हो गया, एक ये सुलावेसी वाला हो गया, एक यहाँ पास आप देखें बोर्नियो आइलैंड हो गया, जिसको कालीमंतम भी अपन कई बार बोल देते हैं, और एक है ये सुमात्रा और ये हो गया जावा। तो फिलहाल वर्तमान में इंडोनेशिया की जो राजधानी है Jakarta, वो जावा आइलैंड में सिचुएटेड है और इसी को ट्रांसफ़र कर दिया गया है Nusantara में, मतलब बोर्नियो आइलैंड में ही अब यहाँ की इसकी नई राजधानी होगी। तो सबसे पहले तो हम इंडोनेशिया की नई capital Nusantara को ही जानेंगे, बाद में जानेंगे कि आखिरकार इंडोनेशिया की गवर्नमेंट ने Jakarta से Nusantara capital shift करने का निर्णय किन वजहों से लिया है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Nusantara की। तो आप देखें Nusantara जो हो 65% एरिया में आपको फॉरेस्ट एरिया देखने को मिलेगा, इसलिए हम इसको फॉरेस्ट सिटी भी कह सकते हैं। और ऐसा माना जा रहा है कि जो Nusantara है ये अगले ही साल 17 अगस्त 2024 को काफ़ी हद तक शुरू हो जाएगी, क्योंकि 17 अगस्त को आप समझिए इंडोनेशिया का इंडिपेंडेंस डे भी मनाया जाता है और बाद में आप समझिए कंप्लीटली जो capital पूरी बन के तैयार होगी उसको लगभग आप समझिए 2045 तक भी टाइम लग सकता है। मतलब अभी काफ़ी साल लगेंगे इस new capital को पूरी तरीके से बनने में। लेकिन फिलहाल अगले साल में काफ़ी हद तक जो भी ऑफिशियल वर्क है वो new capital से होना शुरू हो जाएगा और बाद में 2045 में कम्प्लीटली Jakarta को रिप्लेस कर देगी और एक नई capital वहाँ पर पूरी तरीके से डेवलप होकर तैयार हो जाएगी। अब हम बात करते हैं कि क्यों इंडोनेशिया गवर्नमेंट Jakarta से अपनी राजधानी को नुसंतारा में shift करेगी। तो सीधी सी बात है, कुछ यहाँ पास प्रॉब्लम होंगी। तो कौन सी प्रॉब्लम है अब हम उनको समझते हैं। तो पहली प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे आप देखिए पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जिससे ट्रैफिक जाम आपको देखने को मिलेगा। World most densely populated cities में से एक है Jakarta. यहाँ पे लगभग 10 मिलियन पॉपुलेशन है और 2030 तक ऐसा माना जा रहा है कि यहाँ की आबादी लगभग 35 मिलियन हो जाएगी। और जब इतनी ज़्यादा आबादी हो जाएगी तो सीधी सी बात है ट्रैफिक की समस्या आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप समझिए जो Jakarta है वो जावा आइलैंड में है। मैंने अभी बताया, आप यहाँ पर देख सकते हैं जावा आइलैंड कहाँ है, तो ये है जावा आइलैंड। और इस जावा आइलैंड में ही इस पूरे इंडोनेशिया की आप समझिए 60% पॉपुलेशन रहती है। बल्कि जावा आइलैंड एरिया वाइज काफ़ी छोटा है, आप देखें सुमात्रा हो गया, बोर्नियो है, सुलावेसी है और न्यू गिनिया है, ये काफ़ी बड़े आइलैंड हैं। फिर भी इन पूरे मिला के 40% पॉपुलेशन रहती है और अकेले जावा में यहाँ 60% पॉपुलेशन इंडोनेशिया की रहती है और वहीं इसकी capital है Jakarta. और आप समझिए जो कालीमंतम है जहाँ पर नुसंतारा नई capital बनकर तैयार होगी, उस आइलैंड की पॉपुलेशन है मात्र 3.7 मिलियन। यदि हम पॉपुलेशन के अलावा जीडीपी की बात भी करें तो आप समझिए जीडीपी के मामले में भी कालीमंतम का काफ़ी कम शेयर है। आप समझिए एरिया में भले ये 4 टाइम्स बड़ा है, लेकिन less than a tenth of the gross domestic product, लेकिन जितना भी जीडीपी है उसका 1/10 भी इस आइलैंड में नहीं है। आप समझिए 58% जो इंडोनेशिया की जीडीपी है वो भी जावा आइलैंड से ही आती है। तो वहाँ की सरकार चाहती है कि जो भी इकोनॉमिक वेल्थ है उसको हम बाकी आइलैंड्स में भी धीरे-धीरे shift कर दें और इसी वजह से नई capital बनाई गई है। लेकिन आप समझिए इंडोनेशिया गवर्नमेंट का ये मानना है कि Jakarta फिलहाल काफ़ी समय तक यहाँ का इकोनॉमिक हब बना रहेगा ताकि बिजनेस, फाइनेंस, ट्रेड और सर्विस सुचारू रूप से चलती रहे। तो पहला कारण तो आप समझ ही गए होंगे कि यहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा होना और दूसरा इकोनॉमिक वेल्थ को डिस्ट्रीब्यूट करने के कारण ही नई capital बनाई गई है। अब यदि हम कुछ और अहम वजह की बात करें तो आप समझिए जो Jakarta है यहाँ पे बहुत से नेचुरल डिजास्टर्स आते रहते हैं, जिसमें आप समझिए अर्थक्वेक आते रहते हैं, वोल्केनिक इरप्शन होता रहता है, लैंडस्लाइड की संभावना रहती है और सी लेवल राइज हो रहा है तो इस एरिया के डूब जाने की भी संभावना है। तो ऐसी बहुत सी आप देखें जो ये है, ये एक तरीके से नेचुरल डिजास्टर का एरिया भी माना जाता है। इसके अलावा Jakarta जो capital है यहाँ पे ग्राउंड वाटर का काफ़ी एक्सेसिव यूज हो चुका है, इसलिए सिंकिंग के भी काफ़ी हद तक संभावना है। इसके अलावा आप समझिए जो 40% Jakarta है वो बिलो सी लेवल है, इसलिए ये माना जा रहा है 2050 तक कि 1/3 जो capital है Jakarta वो सबमर्ज हो जाएगी, यानी डूब जाएगी। लेकिन वहीं यदि हम बात करें ईस्ट कालीमंतम एरिया की, जहाँ पे ये नई capital बनेगी, तो ये वाला एरिया नेचुरल डिजास्टर से बहुत ही कम इफेक्ट होगा, बहुत ही कम चांसेस रहेंगे यहाँ पास फ्लड्स के, अर्थक्वेक के, सुनामीज के, फॉरेस्ट फायर्स के, वोल्केनोज के और लैंडस्लाइड के। और ये भी एक अहम वजह है जिसकी वजह से इंडोनेशियाई गवर्नमेंट Jakarta से Nusantara capital shift करना चाहती है और इसको ये एक नई ग्रीन और स्मार्ट सिटी के रूप में डेवलप भी करेगी। और एक और जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो है ज्योग्राफिकल फैक्टर्स, यानी Nusantara की लोकेशन। आप देखें इंडोनेशिया में सुमात्रा यहाँ हो गया, जावा ये है, बोर्नियो है, सुलावेसी है और यहाँ पे न्यू गिनिया है। तो ये देखें ये काफ़ी साइड में capital है, लेकिन जो ये नई capital बनेगी ये काफ़ी बीचों बीच में है, इसलिए इसका ज्योग्राफिकल रूप से भी इम्पोर्टेंस है। साथ ही साथ ये कई पड़ोसी कंट्रियों से भी कनेक्ट हो जाएगी, जिसमें आप देखिए मलेशिया है, यहाँ पे छोटी कंट्री आपको ब्रुनेई देखने को मिल जाएगी, फिलीपींस है। इसके अलावा इसकी लोकेशन ऐसी अब हो जाएगी कि इसका पैसिफिक ओशियन में भी काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी बन जाएगी, साथ ही साथ इंडियन ओशियन में भी काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी बन जाएगी Nusantara capital हो जाने से। अब ऐसा भी नहीं कि जो नई capital बनेगी यहाँ पर कुछ कंसर्न नहीं है, यानी कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, बिल्कुल कुछ ना कुछ समस्याएं यहाँ पास भी जनरेट हो सकती हैं। तो पहली समस्या तो यहाँ पास यही हो सकती है कि आप समझिए ये पूरा का पूरा एरिया फॉरेस्टेड है, तो काफ़ी हद तक जब डेवलपमेंट काम किए जाएंगे तो डिफॉरेस्टेशन संभावना काफ़ी हद तक हो जाएगी और यहाँ पर ज़्यादातर ट्राइब्स रहती तो उनके भी डिस्प्लेसमेंट की संभावना बढ़ जाएगी। और इसके अलावा आप समझिए जो ये new capital है उधर पे ओरंगटन की भी काफ़ी हद तक पॉपुलेशन पाई जाती है, तो उनके भी डिस्टर्बेंस की संभावना बढ़ जाएगी। साथ ही साथ कुछ क्रिटिक्स का ये मानना है कि सरकार वहाँ पे पाम ऑयल प्लांटेशंस को बढ़ावा देगी, जिससे जो वहाँ के नेचुरल फॉरेस्ट हैं उनके कट जाने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी।